हेलो बच्चों, आज हम TDS के बारे में जानकारी लेते हैं कि TDS क्या है। TDS का फुल फॉर्म है टोटल डिजॉल्व सॉल्यूशन। यह जो है, हम जो पानी पीते हैं, पानी में बहुत सारे केमिकल मिले हुए रहते हैं, बहुत सारे मटेरियल मिले हुए रहते हैं, जैसे कि कैल्शियम, क्लोरीन, मैग्नीशियम, पोटासियम, जस्ता, लोहा, arsenic, sodium, fluoride, pesticide, herbicide, lead. तो ये सब सभी चीज़ पानी में मिले रहते हैं और पानी हम लोग जब पीते हैं तो हमारे शरीर में जाता है और यदि इसमें से किसी की बहुत अधिक मात्रा हो जाती है तो हमें वो नुकसान करता है। साथ ही साथ हमें एक एक निश्चित TDS का ही पानी पीना चाहिए। तो अब यह सवाल उठता है कि हम लोग TDS कैसे नापेंगे, कैसे मेजरमेंट करेंगे। तो TDS नापने के लिए बहुत सारे विधि है। उसमें से एक विधि ये भी है कि हम पानी को किसी बर्तन में रखते हैं और उसे वाष्पित करते हैं। वाष्पित होने के बाद जितना पानी है वो सब सब आकाश में चला जाता है और जो शेष बचता है उसको जो है मेजरमेंट करके हम यह निकाल सकते हैं कि TDS उसका कितना है। तो दूसरी विधि में हम एक TDS मीटर के द्वारा भी यह जानकारी ले सकते हैं कि इस पानी में कितना TDS है, यह जानकारी हमें मिल जाता है। तो इसमें यह आपको अमेज़न पर आराम से मिल जाएंगे सौ, एक सौ से डेढ़ सौ के बीच में। तो इस, इसमें जो है इस तरह से यह पैकेट में आता है। जब हम इसे बाहर निकालते हैं तो इसमें जो है इसमें TDS तीन लिखा हुआ आता है और नीचे TDS और टेम्परेचर यह दोनों बताता है। इसमें तीन बटन हैं, एक ऊपर में ये होल्ड बट एच लिखा हुआ है, होल्ड बटन, दूसरा है टेम्परेचर बटन, ये टेम्परेचर बताता है, और तीसरा है ऑन ऑफ बटन। तो इसमें जब हम ऑन ऑफ बटन को दबाते हैं तो देखिए ये डिजिटल कुछ जीरो पॉइंट जीरो जीरो बता रहा है। तो जब हम इसे टेम्परेचर वाले बटन को दबाते हैं तो ये देखिए बता रहा है, टेम्परेचर बता रहा है, चूँकि रूम का जो टेम्परेचर है वही इसमें शो कर रहा है, बाईस पॉइंट नाइन। फिर एक बार बटन को दबाते हैं तो यह फ़ारेनहाइट में हो जाता है। फिर एक बार दबाने से फिर ज़ीरो आ जाएगा। दूसरा है होल्ड बटन, तो जब हम लास्ट जो TDS MEASURE करते हैं उसको यह बताता है। और या हम जब मेजरमेंट करते हैं पा, या पानी को, तो हमें जो भी रिजल्ट मिलता है उसको हम ये होल्ड के द्वारा उसे ए, सेव कर कर सकते हैं ताकि उसे हम देख सकें। अब हम क्या करते हैं कि पानी लेते हैं। देखिए ये पानी है, ये नल नल से आया हुआ पानी है, देखिए इसमें। और दूसरा हम जब इसे नल वाले पानी में लगाया गया तो देखिए ये 980 बता रहा है TDS, 900, देखिए नज़दीक से आपको दिखा रहे हैं, 980 TDS बता रहा है। दूसरा हम एक्वागार्ड का पानी लेते हैं। अब हम दोनों पानी को TDS मीटर की सहायता से मेजर करके देखते हैं कि नल वाले पानी में कितना TDS आता है और नॉर्मल पानी में भी कितना TDS आता है। तो अब हम इसे देखते हैं। जब इसे एक्वागार्ड वाले पानी में जब इसका TDS मापा गया तो सिर्फ 46 TDS बता रहा है। तो हमारे लिए 50 से लेकर के 150 तक TDS हमारे शरीर के लिए ज़रूरी है। उससे ज़्यादा का TDS हमें लगभग 300 तक हम TDS ले सकते हैं। उसके बाद का TDS हमें नुकसान करता है हमारे शरीर को। वैसे आप डॉक्टर का परामर्श लेकर के आप TDS निर्धारित कर सकते हैं कि कितना TDS आपके लिए ज़रूरी है। और आप पानी में आप जांच करवाना ज़रूरी है, जिसका TDS ज़्यादा ज़्यादा आ रहा है उसे किसी नज़दीकी जहाँ पानी का जांच होता है वहाँ से जांच करवा लें पानी का कि आपका TDS आपके लिए ज़रूरी है या कम है या ज़्यादा है, तो उसके अनुसार आप यूज करें पानी का। धन्यवाद।